असके आप लोगों का। स्वास्तिक क्लासेस में सब स्वागत है और आपको बताया घया था कि इस बार आपको मैथ्स की क्लासेथ, माद्स की वीडियो भी मिलेंगे तो आज हम लोग मैथ्स का पहला लेक्चर देखते हैं संख्यापधत क्या बता जाएगा कर्क संख्या पद्धद संख्या पद्धत में आपको नम्बर सिस्टम जो है आप इसको पहले से पढ़े हुई हैं परचित भी हैं लेकिन हम आपको सब्णाइब क्लिए से पढ़ा आते हैं कि क्योंकि हम दोबी वीडियो मिलें जिस जो बताई जाए वो बेसिक से बताई जिससे आपको कोई दिक्कत नहोंने पाए जो आपका कॉणसेट क्लियर नहीं है या भूल चुके हैं वह आपको फिर से पढ़ा दिया जाए जिससे आपके आगे जो हैं प्रोसेस वह ज़्यादा आसानी से आप आप कर सकें पढ़ सकें तो पहला है आपका संख्या पध्धत में प्राकृत संख्या तो पहले हम इसको पढ़ाने के कुछ चीजें आप से सेर कर लेते हैं जैसे हमारे पास यह चार जो है, marker हैं, चार marker हैं, अगर हम आप से इसको गिनने को कहें, तो आप कहां से सुरू करेंगे, एक, दो, तीन, चार, तो सुरुवाद हमने कहां से कहीं, एक से, अगर आपको कोई भी चीज काउंट करने को, गिनने को दिया गया, तो आप कहां से सुरू करते हैं, एक से, इसक संख्या का नाम प्राकृत संख्या क्यों पड़ा क्योंकि हम कहां से शुरू करते हैं एक से और प्राकृत संख्या हमारी प्रकृत एक से गिनने की है इसलिए प्राकृत संख्या कहां से शुरू होती है एक दो तीन चार पांच और तो यह सुरू कहां से होगा एक से अभी तक यहां आप सब अलग अलग अंक हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ यह सब आपको अलग मिल रहे हैं लेकिन यहां आप देखिए 10 संख्या 10 में एक को फिर से लिखा गया 11 को एक एक फिर दो बार रिपीट किया गया 12 में एक और दो आता है तो अब यहां आपको नया नंबर मिला क्या मिला जीरो और आपको यह पता है किसी जीरो के आ जाने से जिसकी कोज भारत में यह हुई थी जीरो के आ जाने से दुनिया की हर संख्या बनाने के लिए यही 10 अंक हमारे लिए काफी होते हैं कौन से जीरो से लेक करके नौ तक अगर आप सपोच कर यह जीरो ना आया होता जीरो हमको न मिलता और हर संख्या के लिए हम नए अंग को लिखते तो हमारे लिए गिनना या याद रखना बहुत कठिन हो जाता इसलिए जीरो से ले करके नौ तक इन संख्याओं से ही हम सबको लिखते हैं जिससे हमें हर संख्या आसानी से लिख सकते हैं और याद भी कर सकते हैं तो प्राकृत संख्या एक से श्टार्ट हुई शुरू हुई और आपका पूर्ण संख्या इसको किसलिए कहा गया क्योंकि यह जीरो से जब इसमें जीरो इंक क्योंकि 0 x से ले करके 9 तक के गिंती के समुह में आकरके संक्राइब करें इसलिए इसका नाम क्या रखा गया पूंड संक्या आप जहें नाम से ही इसको क्या करिए समझने की कोसिस करिए क्योंकिम को explain कर देने पे नाम को समझ लेने पे आपको जो कि अगर सुरू होती है पूर्ण संख्या जीरो से सुरू होती है क्यों सुरू होती है हमने आपको बता दिया अब तीसरा टॉपिक हमारा है अंक संख्या मान क्या है अंक संख्या मान तो अंक संख्या मान में यह जो आपको बताए गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो यह अलग अलग है यह सब आपके क्या है अलग अलग है और यहां देखिए दस से कि यह आपके दो अंकों से बनी हुई है तो यह अब संख्या हो गई तो अंक आपका क्या है यही जितने जीरो से ले करके 9 तक हैं जितने हम अलग अलग लिखतें हैं यह सब आंक जैसे दस में संख्या बनाते हैं तो इसमें आपका आता क्या है, हम एक पद्धत का यूज़ करते हैं, वो है दासमिक पद्धत, क्या है दासमिक पद्धत, तो दासमिक पद्धत आप जान रहे हैं, नाम में इसके क्या है, दस, क्या है, दस, तो इसमें हम सिर्फ दस अंकों का प्रयोग किया जाता है, जीरो से ले त्विस्ताए इसमें संख्या बनाने के लिए दाई और से बाइं तरफ लिखा जाता है जाता है दूसरा दाई तरफ से बाईं तरफ बढ़ने पर कितना बढ़ जाते हैं दस गुना कितना बढ़ते हैं दस गुना तीसरा है इसमें संख्याओं से गिंती के समोहों का बोध होता है यह पॉइंट आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि इस पॉइंट से आपके एक नंबर के क्वेश्चन आ जाते हैं कैसे हम आपको बता रहे हैं तो जैसा कि यह चीज़े आपको किलियर हो गई अब यह जो विशेशता है हम इसको एक्स्प्लेइन कर देते हैं इसमें देखिए आपको जो है दाई से पाई तरफ का मतलब क्या है कि नंबर लिखने के लिए हमेशा हम कहां से ज़रू करते हैं इकाई दाई सेकड़ा हजार दस हजार आपको इस तरीके से संख्या लिखना सिखाया गया है आपको यह पता है जैसे तीन सो बारा है तीन एक दो हमने लिख दिया क्या हो गया तीन सो बारा तो संख्या जब भी चाहे हम इधर बढ़ाएं चाहे इधर बढ़ाएं हर हाल में हम बड़ा हम बड़ा नंबर किसको मानते हैं दाई तरफ वाले को अगर हमने एक यहां बढ़ाया तो एक हजार तीन सो बारा हो गया अगर हमने यहां बढ़ाया तो हम हम ह Watson करते हैं कि चाहिए से और आपको पता है कि हमारा आता हैरा उसके बाराएंधर प्र आता है यह संख्या हें आपकी आती हैं तो पहला क्याूग rę इसमें संख्या मतलब 10 यह आपका एक है यह आपका 10 है यह आपका 100 है यह आपका 1000 और यह आपका 10,000 ठीक है यहां से यहां तक आने के लिए कितना हुआ प्लस 10 यह प्लस के बजाए इसको मल्टिप्लाई समझी है मल्टिप्लाई 10 का यहां से आने तक 10 फिर यहां से आने तक 10 का गुड़ा यहां से यहां तक आने के लिए 10 का गुड़ा मतलब क्या है कि दाई तरफ से बाई तरफ हम दस गुना बढ़ जाते हैं तीसरा है इसमें संख्याओं से गिंती के समूहों का बौध होता है तो अब गिंती के समूहों का बौध कैसे होता है आप इसको देखिए हमने यहां भी लिखा था तीन सो बारा तीन सो बारा बना कैसे दो इक आई एक दस तीन सेकड़ा यही तीनों जब हमने एड किया तो क्या मिला हमको तीन सो बारा मिला तो इसमें यह क्या बता रहा है कि संख्या जो है यह बता रही है कि इसमें गिंती के कितने समूह है तीन सो के तीन समूह है दाई दस का एक है और इकाई एक का दो है तो यह इस तरीके से आपको इसमें संख्याओं के संख्याओं से गिंती के समूहों का बोध होता है ये आपको बता रहा है आपको इसको बहुत इजेक्ट किलियर करके समझ लेना है क्योंकि इससे एक नंबर आपके क्वेश्चन आ जाते हैं कैसे आ जाते हैं जैसे है तीन हजार दो पांच दहाई साथ इकाई तो आप अगर जो है इसको समझ के रखे हैं तो उससे आपको क्या है तीन हजार दो सो तो ये आपका क्या हो गया तीन हजार दो सो पचास और साथ आप इसको तीन चारों को जोड़ देंगे तीन हजार दो सो सपना हो ये आपका नंबर बन जाता है इस तरीके के क्वेश्चन आपको आते हैं एक नंबर में तो आप इस लाइन को इसमें संख्याओं से किंती के समुहों का बोध होता है तो आप इसको अच्छी तरीके से समझ लेजिए जिससे अगर आपका एक नंबर के क्वेश्चन आता है तो आप इसको आसानी से हल कर सकें ठीक है तो यह आपकी इतनी चीजें हो गई अब आपको हम अंक संख्या मान हमने क्लियर कर दिया अब आपको जो है अंक संख्या तो हो गया मान आपको बताने के लिए अब हम यूज करेंगे कैसे सिष्टम होते हैं नंबर लिखने के तो अब आपको हम आगे वह बताने चल रहा है देखिए आपको जो है अंक संख्या बताई गई थी मान बताने के लिए हमारे पास दो तरीके की पद्धतिया हैं एक है हिंदू अर्विक पद्धत दूसरा है आपका अ ममें कि हम जो बाई तरफ से दाइट बढ़ते हैं देखिए पाई तरफ से हमने मिकाई !! दहाई स्यकडा 1000 Uh TVs बढ़ते हुगे लिख दिया अब आप देखिए यहांं पर यह तीन तो है इसमें आप देख रहे हैं कि यह एकाई लिखा हुआ है यह का मतलब क्या है यह समूह है ऊपर जो यह लिखा गया है यह क्या है आपका समूह होगा है समू का मतलब क्या है यहां इकाई क्यों लिखा गया है आप तो कहाएंगे इकाई यह है लेकिन यह इकाई क्यों लिखा गया है यहां पर इकाई इसलिए लिखा गया है क्योंकि यह जो भी संख्या होगी यहां तीनों में हम तीनों को अलग अलग लेते हैं जैसे ये कितना लिखा गया है 125 हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं तीनों संख्याओं को अलग अलग लेते हैं लेकिन अगर हम इसी को बढ़ जाते हैं आज तो ये कितना लिखा गया है 21 दहाई सेख्ड़ा हजार 10 अजार और यहाँ से आपका यह समूँ 11 का हो गया यहां से यह समूँ 100 अजार का हो गया देखिए इसमें हम तो अलग अलग लेके पढ़ते हैं लेकिन अब इन दोंगों को हम मिला के पढ़ेंगे क्यों? क्यों कि ये 1000, 10,000 के नीचे हैं और इन दोनों को मिला के जो भी बनेगा हो क्या बनेगा? 1000 ही रहेगा तो 5 और 6 मिलके 56 बन गया और 26,000 तो ये 56,239 यहाँ आप देख रहे हैं कि 2219 ये यह एकाई लिखा गया कि एक दो तीन जो भी है इकाई दाई साइकड़ा इसको हम अलग अलग पढ़ते हैं इसलिए इकाई है उसके आगे जब आप पढ़ जाएंगे तो यहां तक 1000 और 10,000 तक जो भी संख्याएगी दोनों को मिला कि हैं नंबर क्या पढ़ते हैं हजार लगा के ही लिखते हैं या पढ़ते हैं उसके बाद अगर हम उसके आगे बढ़ते हैं जैसे कि अभी यहां लिख दिया गया है तो यह कितना हो जाएगा साथ जो है किसके नीचे है लाग के नीचे साथ लाग 65,432 लेकिन अगर हम यहीं पर बढ़ा देते हैं तो अब जो है कितना हो गया यह साथ किसके नीचे है दस लाग के और इसको कितना पढ़ेंगे साथ दस लाग 6 लाग तो पढ़ते नहीं दोनों को मिला के पढ़ेंगे और वह वर के कौन सा है लाग ही है तो यह है तर लाग 55,321 इसलिए यह आपका क्या है कि ग्रूप बता दिया गया कि जो है इकाई में इकाई दही सेकड़ा आता है हजार धशार दस जार आता है लाख में दस लाख दस लाख आता है क्यों कि इसको जो है साइकड़े तक हम अलग अलग पढ़ते हैं इसलिए ही कही लिखा गया उसके बाद हम दोनों को combination करके पढ़ते हैं इसलिए ये हजार गृूप हो और उसके बाद हम लाग ग्रूप में बढ़ जाते हैं और दोनों को क्या करते हैं कंबाइंड करके पढ़ते हैं इसलिए यह आपका लाक हो गया यह तो आपको बताया क्या गया हिंदू-अर्विक पद्ध्यत आप इसको बहुत अच्छी तरीके से ध्यान से समझ लीजिए क् अब आपको हम बताएंगे क्या अंतर राश्टिये पद्धत क्या बताएंगे अंतर राश्टिये पद्धत को बढ़ाया गया अब आपको क्या बताया जा रहा है अंतर राश्टिये पद्धत तो देखिए अंतर राश्टिये पद्धत और इंदू-अर्विक पद्धत यह समझते हैं बोलते हैं याद करते हैं तो आपका यहां पे एकाई दहाई सैकड़ा जैसा कि किस में था हिंदू अरविक पध्धत में था उसे हिसाब से है हजार दस हजार यह भी आपको हिंदू अरविक पध्धत में मिला लेकिन यहां आप गया क्या सव हजार वहां जो आपक फिर दो-दो का था उसके बार इसमें जो है अंतर राष्टिय पध्यत में क्या होता है पहला गुरूप आपका तीन का रहेगा दूसरा गुरूप आपका तीन का रहेगा तीसरा गुरूप आपका तीन का रहेगा कहने का मतलब क्या है कि इसमें हमेशा गुरूप जो है वो त 123 पढ़ा जाएगा क्या पढ़ा जाएगा 123 हिंदू अर्विक छिस्टम में भी और अंतराश्टिय पद्धत में भी उसके बाद आपका कि 26 527 हिंदू अर्विक में भी यही पढ़ते हैं और उसके बाध जो है अंतराश्टिय पद्धत में भी यही पढ़ते हैं लेकिन यहां पर आपको क्या लिखा गया आप हिंदू अर्विक सिस्टम में इसको क्या पढ़ते थे एक लाख तेईस हजार चारसो चपन लेकिन आपको अंतराश्टी पद्धत में क्या पढ़ना है 123,000 क्योंकि यह 3 मिला के किसमें काउंट ओँगे हजार में 123,000 456 तो वहाँ पर 10,000 तक के वल हजार के ग्रूप में था यहां 100,000 को भी मिला दिया गया मतलब यहां जो आप वहां लाख फढ़ते थे उसके अस्तान पर यहां क्या है 100,000 है उसके बाद जब आप इसमें आएंगे मिलियन ग्रूप में तो कैसे पढ़ेंगे आठ मिलियन साथ सो पैंसट हजार चार सो बारा क्या बनेंगे आठ मिलियन साथ सो पैंसट हजार चार सो बारा आप यहां पे अगर एक नंबर बढ़ जाएगा अगर हम इसको अठारा बना देते हैं तो अब यह क्या हो जाएगा अठारा मिलियन साथ सो पैंसट हजार चार सो बारा उसके बाद आप यहाँ पर अगर हम किसी नमबर को ले लेते हैं तो अब क्या पढ़ा जाएगा यह किसके नीचे है मिलियन के तो 234 मिलियन 123 1000 और यह आपका क्या है 456 तो क्या पढ़ेंगे इसको 234 मिलियन 123456 यह आपका अंतर राष्टिय पर्धत भी हो गया अप दोनों में फर्क क्या है आप यह देख लेजिए वैसे आप अगर इसकी ग्रूप पे ध्यान दिये होंगे दोनों को तो आपको अंतर बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा लेकिन मैं आपको बता भी दे रहा हूं यहाँ पे अंतर राष्टिय पर्धत के इसाप से अगर इसको लिखेंगे तो क्या लिखेंगे एक सो तेईस हजार चार सो छपपन और अगर इसी को हिंदू अर्विक सिस्टम में लिखते हैं इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाक गुरूप आपका क्या हो गया चेंज हो गया तो इसको हिंदू अर्विक सिस्टम में लिखने के लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा एक लाक तेईस हजार चार सो छपपन तो जो वर्ग में अंतराल है वर्ग में जो अंतर है एकाई का तो सेम था हजार में यहां दो गुरूप रहेगा यहां क्या है तीन गुरूप है हजार का तो इस तरीके से आपका क्या हो जाएगा कि यह आप जब अंतर राश्टिय पद्यत में पढ़ते हैं तो एक सो तेईस हजार चार सो छपपन जब आप हिंदू अर्विक में पढ़ते हैं तो उसमें क्या पढ़ेंगे या एक लाख हुआ है कि तेईस हजार 456 मतलब जो यहां 100,000 है वह यहां किसके बराबर है लाख के बराबर है तो यह चीजी यही दो डिफ्रेंस है एक डिफ्रेंस आपका यही क्या है कि यहां गुरुप जो होता है वो तीन-तीन का बनेगा इसमें हिंदू-अर्विक में दो-दो का बनेगा और आपका जहां यहां लाक आता है वहां इसमें हजार रहेगा आप जहां इसमें दस लाग पे पहुंचते हैं तो इसमें क्या पहुंच जाएंगे मिलियन में पहुंच जाएंगे यही आपका में अंतर है इसमें कि हम इसमें पहले तीन का इसमें भी पहले तीन का इसमें बाद में भी तीन का बनता है लेकिन इसमें फिर किसका बनेगा दो दो अंकों का ग्र बद्धियां आपको अस्पष्ट होनी चाहिए अगर आपके पास इसकी जानकारी नहीं है तो आप अस्थानिय मान और वास्तिविक मान को हल नहीं कर सकते हैं तो यह आपको मैंने कलि Bowl कर दिया अब मैं इसी के आधार पे आपको वास्तिविक मान और अंकित मान बताता हूँ देखें आपको बताया गया कि हिंदू अर्विक सिष्टम अंतराश्य पद्यत दोनों बताया गया हिंदु अर्विक पद्यत और अंतराश्य पद्यत तो एक तो आपको लिखने में हो गया कि कैसे हम लिखते हैं दूसरा आप उसका मेन रोल आपका किस के लिए है वास्तविक मान और अस्थानी अमान के लिए वास्तिविक मान क्या होता है वह मान जो कभी ना बदले क्या होता है वह मान जो कभी ना बदले अस्थानी मान क्या होता है जो अस्थान विसेश की वजा से हो चलिए इसको हम आपको समझाते हैं कि पहले कि इसका मतलब क्या रहेगा जैसे आप किसी सामान को खरीदने जाते हैं, आप सहर में खरीदते हैं, और उसी चीज़ को आप कहीं गाउ में खरीदते हैं, तो दोनों में फर्क क्या होता है, कि दोनों जगह में अंतर जो है, वो बढ़ जाता है, अंतर क्या है, घर की बात अगर की जाए, तो सहर में घर मह गाव में आपका घर सस्ता है लेकिन अगर आप वही कपड़ा है या किसी और चीज की खरिद्दारी करते हैं तो कुछ चीज़ें होती है या आप सब्जियों को ले करके करिए जैसे सब लोग क्या है कि बाहर हास्टल में रहके या कहीं पर पढ़ते हैं तो गाव में सब्जि आप सब्सक्राइब आप में यूज कर रहे हैं जो आप सब्सक्राइब करें इसकी वज़न से वही सब्सक्राइब क्या होती है महंगी हो जाती है तो अगर आप किसी सबजी को लिया तो यूस तो आप उसको सबजी में ही करेंगे जैसे अगर आपने इस समय प्याज बहुत महेंगी हो गई है तो प्याज की ही बात कर लेते हैं आप प्याज जो है गाओं में खरिदते हैं मानके चलिए यहां पर आपको मिल जाती है पचास रुपए किलो और अगर आप सहर में खरिदते हैं तो आपको यह सत्तर रुपए पर केजी मिल रही है यह आपके गाओं का और यह आपके सहर की कीमत है तो प्याज चाहे गाओं की खरीदिया चाहे सहर की खरीदिया यूज आप उसका क्या है प्याज के तोर पे ही कर सकते हैं उसकी वैलू क्या है प्याज की ही है और यह जो है आपका रेट अगर आगे पीछे हो रहा है तो यह किसकी वजहां से हो रहा है सिर्फ अस्थान बदलन की वज़ां से तो यह प्याज जो है यह आपका है वास्तविक कि इसकी क्वाल्टी अगर हम पचाश रुपए वाली भी खरीदेंगे तब भी वह वास्तविक वैलु की प्याज ही रहेगी प्याज ही हम इसको यूज कर सकते हैं प्याज की रूप में और पैसा हम को क्या देना करता है अस्थान विसेश की वजह से गाउं सहर तो वास्तविक मान और अंकित मान आपको समझ में आ गया होगा कि क्या होता है वास्तविक मान वह मान जो कभी न बदले जो प्याज है वो प्याज ही रहेगी चाहे जहां भी कि अस्थानिय मान क्या है उसके भाव में परिवर् है अगे अग्वाइब को किसा देखने के लिए देखिए है कि अग्वाइब कि अग्वाइब अग्वाइब तो एक्ष एकड़ा हजार दस जार एक नंबर हमने लिख दिया अ-गार आप देख रहे हैं किसमें दो है चार दो बार आया चार जो है वो इसको चार बोलते हैं यहां भी इसको चार बोल रहें लेकिन जब नंबर पढ़ेंगे तो यह को जाएगा 41,000 क्या हो एक तालिस हजार दोसो चार यहां पे भी इसको हमने चार पढ़ा यहां पे भी हमने क्या पढ़ा चार पढ़ा तो वास्तविक मान इसका तो वही है हम इसको यूज जो है चार के रूप में ही कर सकते हैं चेंज नहीं कर सकते कि चार के बजाए यहां लिखा तो हम पांच मानने और यहां लिखा तो हम चार मानने दोनों जगा हम इसको मानेंगे चार ही लेकिन अस्थान की वज़ां से वैलू क्या हो गई यह यहां पर इकाई के अस्थान पर हैं सिर्फ चार है और यहीं चार यहां चार है और अस्थानिय मान क्या है चार गुड़े दस अजार क्योंकि ये दस अजार की नीचे है तो आपका मन क्या क्या है चालिस हज्जार और ये चार इसका वास्तविक मान चार है और इसका अस्थानिय मान क्या है चार है तो यहां पर क्या है कि आपका वास्तविक मान चार अस्थानिय मान चालिस हज्जार वास्तविक मान चार अस्थानिय मान चार जैसे मां मैंने प्याज बताया था, तो आप देखिने कि ये चार जो है, ना इसकी value यहाँ change हो रही है, और ना ही इसकी value यहाँ change हो रही है. तो वास्तविक मान दोनों जगाize same है, तो वास्तविक मान का मतलब यह है, जो number लिखा गया है, वही वास्तविक मान होता है. उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता वो चाहे जहां रहेगा उसकी वैलू अहीं रहेगी अस्थानी एमान आपको बताया गया कि जो अस्थान विसेश की वज़ां से हो तो यहां देखिए यह चार इकाई के अस्थान पर था इसलिए इसका अस्थानी एमान क्या है चार है और यह चार जो है आपका 10,000 के अस्थान पर हैं इसलिए इसका अस्थानी एमान क्या हो गया 40,000 हो गया तो यह आपके वास्तविक मान और अस्थानी एमान थे वास्तविक मान वह होता है जो कभी नहीं बदलता है हर जगा उस एक ही तरीके से रहता है एक ही होता है वह अनियमान हो गए अब आपको छोटी संख्या और बड़ी संख्या बताई जाती है देखिए, अब आपको हम बता रहे हैं, चोटी संक्या और बड़ी संक्या, बहुत कामन चीज है, बहुत चोटी चीज भी है, कि मैं रिवीजन के लिए, बेसिक से पढ़ा रहा हूं, इसलिए इसको आपको बता तेता हूं, चोटी संक्या और बड़ी संक्या, चोटी संक्या म में फर्क क्या रहेगा जैसे हम दो नुमबर ले लेते हैं एक दो तीन चार दूसरा ले ले लेते हैं चार तीन दो एक अंक आपके बराबर हैं जो अंक यहां है वहीं यहां है बस उनका क्रम बदला हुआ है लेकिन आप देखिए इसको क्या पढ़ेंगे एक हजार दो सो चाह क्या हो गई 4321 बड़ा हो गया 1234 की तुलना में क्यों फर्क क्या था यहां हजार के अस्थान पर एक है यहां हजार के अस्थान पर चार है अगर हम इनको सेम पोजीशन में भी लिख देते हैं 2,3,4 सैकड़े तक दोनों बराबर हैं, 2,3,4 यहां भी है 2,3,4 यहां भी है लेकिन आपका यह क्या है 1234, यह क्या है 4234 फर्क किसका पर आप जितने आप right side आ रहे हैं बड़े अस्थान्य के अस्थान पर बड़े अस्थानी मान्के अस्थान जो है जिसका अस्थानी इमान बड़ा होगा वही संख्या क्या हो जाएंगी बड़ी हो जाएगी 2021 expire 206 जब हम बढ़ते हैं कि सिके नीचे 1000 कि नीचे जिसमें बड़ा उंखोगा वही खेवड़ी होगी जिसमें छोटा उंखोगा वही खोटी होगा हूँ चोटी से चोटी और बड़ी से बड़ी संख्या वह भी अंकों की तो हम आपको बता देते हैं चोटी से चोटी संख्या और बड़ी से बड़ी संख्या चोटी संख्या बड़ी संख्या यह आपको किसके लिए है दो अंगों के लिए लेते हैं पहले हम दो अंगों की तो आप जब गिनते हैं तो जो है दो अंग का शुरू होते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस पे सबसे पहला दो अंग क्या आता है दस और फिर आप गिंते हुए जाते हैं तो दो अंग का सबसे आकरी नंबर क्या है 91,92 से जब आप पहुंचेंगे तो क्या पहुंचेगा 99 क्या होगा 99 क्योंकि 99 एक बाद आता क्या है आपका 100 और सव का मतलब हो गया एक दो तीन अंक लेकिन हमको यहाँ दो अंकों की बात करनी है इसलिए हम क्या करते हैं कि इसमें ध्यान क्या देते हैं दो अंकों में दस हो गया निन्यान्यवे हो गया अब आपका जब हम तीन अंकों की बात करते हैं किसकी बात करते हैं तीन अंकों की तो अभी हमने बदाए निन्याननेविक बाद सव आता है सबसे पहली तीन रंकों की संख्या और जब इसमें पहुंचेंगे तो नौ सव निन्याननेविक क्योंकि इसके बाद एक बढ़ जाने का मतलब क्या होगा कि यह आपका एक हजार हो जाएगा चारंक हो जाएंगे पर 999 बाद क्या आता है एक हजाब आता है और यह क्या होगा चार रंकों का ऐसे ही जब हम चार रंकों में पहुंचते हैं कि तो एक हजार और यहां आपको क्या मिले我們 baru 9999 तो आप क्या देख रहे हैं कि चोटी संक्या जो योगा उसमें जतने अंक की तो नो थे va all Сवान का है तो तीन बार 9 है और चार अंग का है तो चार बार तो मतलब जितने अंकों की छोटी संख्या ओपूजी जाएगी उसमें पहले हम एक लिखेंगे उसके बाद 0010 एक कम दो की तो यह ऐख बार 00 पूर्वुवर्ति क्या बता रहे हैं अनुवर्ति और पूर्वुवर्ति तो यह आप पहले से पढ़े हुए हैं और इससे अच्छी तरीके स्परचित भी हैं हम आपको लेकिन इसको किलियर करते हैं पूर्वुवर्ति चलिए अनुवर्ति और पूर्ववर्ति को भी देख लेते हैं तो इसमें क्या हो जाएगा जैसे हमने इधर पूर्ववर्ति कर दिया और इधर क्या है अनुवर्ति बीच में हम संख्या लिख दे रहे हैं ठीक है संख्या के लिए चलिए शुरू करते हैं अनुवर्ति और पूर्वर्ति को जैसे पहला हमने ले लिए दस क्या ले लिए दस तो दस अगर इधर लिखना हमको नंबर लिखना हो स्रीज में क्रम में अगर लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे नौ के पहले दस के पहले हम क्या लिखेंगे नौ लिखेंगे और यहां क्या लिखेंगे एक ग्यारा लिखेंगे उसके बाद आपको जो है हम यहां ले लेते हैं पंद्रा तो इसका अगर हमको क्रम बनाना है तो यहां आएगा चाहुदा और यहां क्या आएगा तो आप देख रहे हैं कि पूरवरती में क्या होता है एक अंक कम एक जो है कम हो जाता है एक अंक क्या एक कम हो जाएगा और अनुवरती में एक बढ़ जाएगा नाम ही ये अपना बता रहा है कि इसमें होना क्या है अनु अनु से आपका एक सब्द है अनुयाई क्या है अनुयाई अनुयाई सब्द जो आपका है उसका मतलब क्या है कि आप किसी के पीछे चलते हैं और पूर्ववर्ति पूर्व आप उसके पहले चलते हैं तो जो भी संख्या है पूर्ववरती में आपको क्या कर देना है पूर्ववरती के लिए आपको एक माइनस कर देना पड़ेगा इसमें जब आप एक माइनस करेंगे तो यह हो जाएगा दस में से एक निकल गया नौ और इसमें आपको क्या करना है प्लस कर देना है जैसे कन्फ्यूज ना हूं आप इसके लिए हम एक इसको दूसरे तरीके से बता दे रहे हैं जैसे इसी 10 को हमने ले लिया तो इधर हम पूर्ववर्थी लिखते हैं और इधर जो है अनुवर्थी तो आपको क्या करना है इधर आपको पूर्ववर्थी के लिए एक माइनस कर देना है और इधर क्या करना है प्लस वन कर देना है यहां से आपको मिलेगा नौ यहां से आपको मिल जाएगा 11 इस तरीके से यह आपका पूर्ववर्थी और और प्राकृत संख्या बताया है तो उसके हिसाब से हमने क्योल पूरवर्थी अनवर्थी बताया है आगे जो है नेक्स्ट लेक्चर में आपको संख्या मिलेगी पूर्ण संख्या क्या मिलेगी पूर्ण संख्या तो उसके लिए हम फिर से आपको इसको बता देते हैं बता देंगे क्योंकि वो थोड़ा सा दोनों से अलग है तो पूर्ण संख्या स्वारी पूर्ण संख्या तो हो गई है पूरांग की बात कर रहे हैं कि कि आपको प्रक्रित संख्या और पूर्ण संख्या यह उसके आप से पूरवर्ती अनवर्ती वह ने बता दिया अब next lecture में आपको पढ़ाएंगे वह पुछाएंग पूरॉण अख पढ़ाएंगे जिससे यह थोड़ा सा concept आपको बताया गया आप इससे अच्छी तरीके से परचित हैं बस है गया कि आप इसको practice में रखते नहीं भूल चुके होंगे या अगर आपको याद है कुछ problem है तो आप इससे clear कर सकते हैं अगर आपको और कोई समस्य है तो आप comment में बता सकते हैं वीडियो को आप करें धन्यवाद